हेलो एवरीवन, इस video में हम Limits की कुछ और थ्योरम देखते हैं। तो थ्योरम नंबर आपकी टू, थ्योरम टू आपकी है limit x tends to a x to the power n minus one minus a to the power n upon x minus a. ये लिमिट आपकी इक्वल होती है n into a to the power n minus one के। ठीक है, यहाँ पर आपका n पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है, ओके, और a भी आपका पॉजिटिव इंटीजर या नेगेटिव कोई भी नंबर मान लो कांस्टेंट, ओके। तो ये आपकी लिमिट होती है। ठीक है, इसका प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है आपके अभी के लिए। और चलिए इस पर एग्जांपल देखते हैं। सपोज आपका क्वेश्चंस ले लेते हैं एक। तो एक क्वेश्चन आपको दिया है बुक में, limit x tends to one x to the power fifteen minus one upon x to the power ten minus one. देखिए अब यहाँ पे x की पावर फिफ्टीन माइनस वन, ये तो इससे मैच हो गया, x की पावर n माइनस ए की पावर n, यहाँ पे x x से मैच हो गया, n फिफ्टीन से मैच हो गया, वन a से मैच हो गया, और वन की पावर यहाँ पे फिफ्टीन अपन मान सकते हैं, है ना। बट नीचे x माइनस ए चाहिए, इसके नीचे x माइनस वन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं है। तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में x माइनस वन से इसको डिवाइड कर देंगे। ठीक है, जिस भी चीज़ की ज़रूरत होती है वो लिमिट में हम दे सकते हैं। ठीक है, तो कैसे देंगे, x tends to one x to the power fifteen minus one upon x minus one. ठीक है, मैंने इसको x माइनस वन से डिवाइड कर दिया। अब x माइनस वन से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, क्योंकि जिससे हम किसी भी नंबर को अगर हम सेम नंबर से डिवाइड और मल्टीप्लाई दोनों एक साथ कर देते हैं तो उसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मैंने वही किया, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को दोनों दोनों को मैंने x माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया। तो मल्टीप्लाई कर दिया तो ये न्यूमरेटर तो यहाँ पे आ गया और डिनोमिनेटर इसके नीचे चला गया, और एक ऑलरेडी ये टर्म बचा है वो जाएगा x to the power ten minus one. ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल वही खेल है, ये आपका x to the power fifteen minus one to the power fifteen upon x minus one, ये आपका इसमें फिट हो रहा है और ये भी आपका फिट हो रहा है, लेकिन ये ये उल्टा है आपका, ये ऊपर होना चाहिए था, ये नीचे है। तो कुछ नहीं, इसको भी चेंज कर सकते हैं हम। Limit x tends to one x to the power fifteen minus one to the power fifteen upon x minus one. अगर मैं इसको रेसिप्रोकल करूँगा तो ये मल्टीप्लाई साइन डिवाइड में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो ऊपर आ जाएगा x to the power ten minus one upon x minus one. ये आपको समझ आया हुआ है ना, ऐसा क्यों होता है। ऐसे कोई भी नंबर आप सपोज थ्री का मल्टीप्लाई कर रहे हो वन अपॉन फोर से, ठीक है, तो ये आपका आंसर कितना आएगा, थ्री बाय फोर आएगा, ठीक है। अगर आप इस मल्टीप्लाई इस फोर को रेसिप्रोकल करते हो, फोर वन अपॉन फोर को अगर आप फोर अपॉन वन करते हो और यहाँ पे डिवाइड लगा देते हो तो भी आपका आंसर सेम आएगा, three divided by four which is equal to three upon four, है ना। तो कुछ फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे। तो मल्टीप्लाई को आप डिवाइड में चेंज करते हो तो आप सेकंड टर्म को रेसिप्रोकल करोगे, या डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हो तो भी आप सेकंड टर्म को रेसिप्रोकल करोगे, ठीक है। अच्छा, अब बस इसमें अपन सेपरेट लिमिट लगा सकते हैं, यहाँ पे ये फॉर्मूला फिट हो रहा है और यहाँ पे भी ये फॉर्मूला फिट हो रहा है, तो लिमिट को अलग अलग कर सकते हैं, है ना। Limit limit x tends to one, x to the power fifteen minus one to the power fifteen upon x minus one, और यहाँ पे divide by limit x tends to one, x to the power fifteen minus one to x to power ten minus one to the power ten upon x minus one. Okay, अब क्या करेंगे, ये फॉर्मूला आपका होता है एन इंटू ए की पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पे एन की वैल्यू है फाइव, एन इंटू ए, ए की वैल्यू है वन, वन की power n minus one, fifteen minus one, ठीक है, डिवाइडेड बाय इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एन इंटू ए की पावर एन माइनस वन, तो टेन इंटू वन की पावर टेन माइनस वन, तो ये आपका हो जाएगा फिफ्टीन डिवाइडेड बाय टेन, तो आंसर आपका आएगा fifteen upon ten which is equal to three upon two, ये आपका हो जाएगा आंसर। एक और एग्जांपल देख लेते हैं इस पे बेस्ड। एग्जांपल नंबर टू आपको दिया है limit limit x tends to zero, root में है one plus x minus one upon x, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता था, फॉर्मूला आपका होता है limit x tends to a, x की पावर एन माइनस ए की power n upon x minus a is equal to n into a की पावर एन माइनस वन। यहाँ पे ये माइनस लगा है, ये माइनस लगा है, ए यहाँ पे वन हो जाएगा और ये पूरा एक्स दिया है, इसकी पावर वन बाई टू दी है, रूट होता है वन बाई टू, और नीचे चाहिए एक्स माइनस ए, तो जबकि नीचे यहाँ पे एक्स अकेला है, तो क्या करें, नीचे भी एक्स माइनस वन चाहिए हमें, तो क्या कर सकते हैं इस केस में, इस केस में क्या कर सकते हैं, देखो x माइनस वन नीचे भी होना चाहिए, तो क्या करूँगा मैं x माइनस वन बनाने के लिए इस लिमिट को मैं ट्रांसफॉर्म कर लूँगा एक y वेरिएबल में, ये अभी x में दिया इसको मैं y में चेंज कर लूँगा, ठीक है, तो उससे मेरा सब कुछ सेम रहेगा। लेकिन ध्यान रहे एक बात जो आपको नोटिस करने वाली बात यह है कि जब भी यहाँ पे जो x माइनस ए ये ए आता है ना, ये a आपकी लिमिट x टेंड्स टू होनी चाहिए, ठीक है, ये a। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर मैं limit x tends to zero है तो यहाँ पे x माइनस जीरो होना चाहिए था, तो यहाँ पे मैं x माइनस वन अगर बनाऊंगा तो limit x tends to one होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो जीरो है। तो इसका एक ही तरीका है, मैं इस लिमिट में जो x का फंक्शन दिया है इसको मैं y के फंक्शन में चेंज कर लूँगा, ठीक है। उसके लिए क्या करूँगा मैं, ये रूट की value one, one plus x है ना, उसको मैं y मान लूँ, वन प्लस एक्स को मैं y मान लेता हूँ, ठीक है, ये मैंने लेट किया, लेट वन प्लस एक्स को y मान लिया, ओके। अब जब लिमिट यहाँ पे x टेंड्स टू जीरो है, ठीक है, अब x की लिमिट को मैं y में कन्वर्ट कर रहा हूँ, जब x जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है, अगर इस इक्वेशन में मैं देखूँ, अगर इस इक्वेशन में x जीरो बन रहा है तो y कितना बनेगा, y वन बनेगा, वन प्लस जीरो। तो if x tends to zero then y tends to one, ठीक है। तो इस लिमिट, ये लिमिट कैसे चेंज हो जाएगी, limit y tends to one, ठीक है, x से मैंने y में कन्वर्ट कर ली, और ये रूट में आपका दिया है वन प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा रूट में y minus one upon x, x की जगह क्या हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से x हो जाएगा y माइनस वन, तो x हो जाएगा y माइनस वन, ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई करूँ मैं अगर, limit y tends to one, y की power one by two minus one की power one by two upon y minus one, ठीक है। अब ये परफेक्ट फॉर्मूले में फिट हो रहा है, x की पावर n माइनस ए की पावर n, n की वैल्यू यहाँ पे वन बाई टू है, राइट। तो ये हो जाएगा n इंटू ए की पावर n माइनस वन, तो one by two into one की power one by two minus one. अब वन की पावर कुछ भी होगा इस तो वन ही रहता है वो, तो इसका आंसर आ जाएगा सीधा one by two. Okay cool, okay. अब देखते हैं Limits ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक Functions, ठीक है। तो आपकी ये दो थ्योरम तो थी नॉर्मल, बाकी आपकी जो थ्योरम नंबर थ्री, फोर और फाइव है वो आपकी ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड है, जिसमें आपकी थ्री और फोर थ्योरम मैं अभी इस वीडियो में डिस्कस कर लेता हूँ। थ्योरम थ्री, तो ये थ्योरम आपकी क्या कहती है, सपोज आपके पास दो फंक्शन है, एक फंक्शन है f और एक फंक्शन है g, ये x के फंक्शन है, ये एफ एक्स है और ये जी एक्स है, ठीक है। और आपको एक कंडीशन गिवन है कि जो आपका एफ एक्स है वो लेस देन और इक्वल टू होगा जी ऑफ एक्स के। नहीं समझ आया? अभी समझ आएगा ग्राफ से। देखो कंडीशन ये गिवन है आपको कि जो आपका एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है वो आपके जी ऑफ, जी ऑफ एक्स की वैल्यू से कम है। कम है इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं ग्राफ बनाऊं सपोज अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूं तो अगर मैं आपका एफ ऑफ एक्स, ये आपका है y equal to f of x, ठीक है, और जी ऑफ एक्स की वैल्यू आपकी बड़ी है तो जी ऑफ एक्स ऊपर आएगा, है ना, तो ये हो गया आपका y is equal to g of x, ठीक है। अब एक कोई पॉइंट ए ले लेता हूं मैं यहाँ पे, है ना, ये पॉइंट ए ले लिया, ठीक है। तो थ्योरम कहती है अगर आपके दो फंक्शन गिवन है एफ एक्स और जी एक्स, ठीक है, और इन दोनों पर लिमिट एग्जिस्ट करती है, मतलब limit x tends to a f x ये भी एग्जिस्ट करती है, and limit x tends to a g x ये बोथ एग्जिस्ट करती हैं, अगर ये लिमिट एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है। अभी तक अगर की बात हो रही थी, अगर f of x less than equal to a g of x के, देन, देन आपकी limit x tends to a f of x ये भी आपकी लेस देन इक्वल टू होगी limit x tends to a g of x के। ओके, तो ये आपकी थ्योरम है। ओके, नेक्स्ट थ्योरम देखते हैं, theorem number four. Theorem number four क्या कहती है, लगभग सेम ही है, थोड़ा सा इसका एक्सटेंशन है और इसको बोलते हैं sandwich theorem. Sandwich theorem, theorem four, ठीक है। ये थ्योरम क्या कहती है, ये बोलती है कि अगर आपके तीन फंक्शन है एफ जी और एच, अगर आपके तीन फंक्शन है एफ जी और एच, ठीक है, और कंडीशन वही गिवन है कि आपका जो एफ एक्स है वो लेस देन इक्वल टू है जी ऑफ एक्स के और वो लेस देन इक्वल टू है एच ऑफ एक्स के, ठीक है। तो एफ जी एच आपके तीन फंक्शन है, तीनों फंक्शन की कंडीशन ये गिवन है। अगर मैं आपको ग्राफ बनाऊं, ये आपकी एक्स एक्सिस, ये आपकी वाई एक्सिस, तो जो ये, ये आपका ग्राफ बनेगा एफ ऑफ एक्स का, ये आपका ग्राफ बनेगा जी ऑफ एक्स का, और ये आपका ग्राफ बन जाएगा एच ऑफ एक्स का। तो ये हो जाएगा y equal to f of x, y equal to g of x, y equal to h of x, ठीक है। और अगर आपको ये गिवन है, देखो ये तो, ये तो कंडीशन थी गिवन फंक्शन की वैल्यू की, एंड इफ अगर लिमिट, अगर आपकी लिमिट एफ एक्स आपकी एल के इक्वल होती है और वही लिमिट आपकी इसके इक्वल होती है, limit of x tends to zero h of x, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि अगर आपकी एफ फंक्शन की लिमिट और एच फंक्शन की लिमिट दोनों आपस में इक्वल होती हैं किसी एल के, ठीक है, दोनों आपस में इक्वल होती हैं किसी एल के, देन देन अगर आप जो बीच वाले फंक्शन जो आपने सैंडविच किया, ये फंक्शन आपने सैंडविच कर दिया, तो limit x tends to zero g of x, तो जो आपका जी फंक्शन है एफ और एच की लिमिट अगर एल होती है तो आपका जो जी फंक्शन है इसकी लिमिट भी एल ही होगी। दैट्स इट। तो ये आपकी थ्योरम नंबर फोर है, ठीक है। तो थ्योरम फाइव नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक थ्योरम है, ठीक है। कोई डाउट होता है तो कमेंट में पूछिए, और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.